अब मैं आपको रिटर्न में जाके भी दिखा देता हूँ कि आपने Notice को कहाँ से फाइंड करना है और इसका रिप्लाई कैसे करना है। सबसे पहले गूगल पे जाऊँगा और इधर सर्च करूँगा iris FBR। जो पहला लिंक आ जाएगा इस पर क्लिक कर लूँगा। अपने लॉगिन क्रीडेंशियल्स लगा के सिंपली लॉगिन कर लेंगे। तो जैसे ही आप नीचे आएंगे इन बॉक्स में तो ये आपके पास आ रहा होगा विदहोल्डिंग स्लैश income tax. जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपके पास आ जाएगा intimation to pay advance tax. तो ये मेरे पास पीरियड आ रहा है जी यकम जनवरी चौबीस से लेकर इकतीस मार्च चौबीस। तो इसका मतलब यह है कि मैंने थर्ड क्वार्टर की करनी है। ड्यू डेट मेरी थी पच्चीस मार्च, लेकिन मैं लेट हो चुका हूँ। एनी how मुझे रिप्लाई तो करना है इसका। तो अगर तो आप Notice देखना चाह रहे हैं तो ये आप इस आई पे क्लिक कर देंगे, ये व्यू पे, तो ये आपके पास Notice ओपन हो जाएगा। तो मैं आपकी आसानी के लिए ओपन कर देता हूँ इसको। तो ये Notice ओपन हो गया। आप प्रिंट करेंगे तो ये पीडीएफ में डाउनलोड हो जाएगा आपके पास। बाकी जो डाटा था, डाटा वाला टैब ये सेपरेट आ रहा था, लेकिन जब आप डाउनलोड करेंगे तो आपके सामने इकट्ठा ही आ रहा होगा। तो मैं सिंपली क्लिक करूँगा, ये जो आपके पास ये बैकवर्ड एरो बना हुआ है इस पर क्लिक करूँगा। ये देखें, जैसे मैं इस पर गया तो वो नीचे आ गया रिप्लाई। तो मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये मुझे कह रहा है टास्क आईडी और 147 memo to provide estimate for advance tax। इसको सिलेक्ट करूँगा सिंपली, तो ये मुझे रिप्लाई पे ले जाएगा। तो रिप्लाई पे आके आपके पास इस तरह का, इस तरह की एक विंडो ओपन हो जाएगी। कंटेंट्स का आ रहा होगा, डाटा का आ रहा होगा और अटैचमेंट्स का आ रहा होगा। तो डाटा पे चलते हैं। तो ये देखिए सारा डाटा उसने उठाया हुआ है। Normal income tax of the latest tax year, तो ये टैक्स कटा था, जो नॉर्मल जो हाईएस्ट टैक्स असेस था ये था आपका। Turnover for the latest tax year उसने उठा लिया पैंतीस हज़ार तीन सौ छः। जैसे मैंने आपको बताया कि वन फोर्थ करके उसने हंड्रेड परसेंट कर दिया उसको। हाईएस्ट टैक्स असेस्ड आपका वही है जो आपका नॉर्मल income tax है। टर्नओवर आपका वन ट्वेंटी एट था और advance tax based on turnover ये हमने कंप्यूट कर लिया दो बानवे दो सौ बावन, और यही हमारी लाइबिलिटी बन गई दो बानवे दो सौ बावन। अच्छा, अगर तो आपको मालूम है कि आपका टर्नओवर कितना होगा, आप सपोज़ कर लें ये तो सिस्टम ने कर लिया ना पैंतीस हज़ार तीन सौ छः, लेकिन अब मैं कहता हूँ मेरा टर्नओवर ज़्यादा है, मेरा टर्नओवर इतना नहीं है, मैं असेस नहीं करता, मैं एक्चुअल लेके चलता हूँ। अब मैं कहता हूँ मेरा टर्नओवर पैंतीस नहीं है, मेरा टर्नओवर है पैंतालीस।
तो देखिए मेरी टैक्स लायबिलिटी बढ़ गई है। अब सिस्टम में कैसे आपने लिखना है मैं आपको दिखा देता हूँ। अब ये आपके पास कॉलम आ रहा है टर्नओवर फॉर द क्वार्टर, ये इसका कोड है और ये देखें ये एडिटेबल है, ये वाइट कलर का है। Net advance tax liability for the quarter के नीचे ये आप, ये आप लिख सकते हैं। अगर मैं इधर लिख दूँ तो ये देखें मेरी, मेरी जो net advance tax liability for the quarter है वो भी बढ़ जाएगी। मेरा टर्नओवर बढ़ा तो मेरी जो लाइबिलिटी है वो भी बढ़ जाएगी। तो वही फार्मूला वो सिस्टम यूज़ कर रहा है, वही फार्मूला हम यूज़ कर रहे हैं। अच्छा, अब मैं फ़र्ज़ करता हूँ कि मेरा टर्नओवर जो था, जो सिस्टम ने कंप्यूट किया पैंतीस हज़ार तीन सौ छः, उससे भी कम हो गया, तो उस केस में आपने किस तरह लिखना है। अब मैं अज्यूम करता हूँ कि मेरा टर्नओवर पंद्रह हज़ार हो चुका है, तो इस केस में देखिए मेरी लाइबिलिटी भी कम हो गई एक लाख छब्बीस, सिस्टम ने दो लाख बानवे हज़ार दो सौ बावन बनाई और परचेज पे मेरा टैक्स डिडक्ट हुआ और क्वार्टर के लिए मेरी पेबल के बजाय रिफंडेबल बन गया। तो इस केस में किस तरह लेके चलेंगे इसको, ये देख लेते हैं। अब क्योंकि हमारा लाइबिलिटी जो है एस्टिमेटेड से भी जो हमारा टर्नओवर है अब वो एस्टिमेटेड से भी कम हो चुका है। सिस्टम एस्टिमेट कर रहा है उसको पैंतीस हज़ार, लेकिन हम कह रहे हैं वो पंद्रह हज़ार है। तो सिस्टम हमें टर्नओवर फॉर द क्वार्टर में खाली लिखने नहीं देगा, वो कहेगा आप, आपने सभी ये जो एस्टिमेट्स है लोअर एस्टिमेट के केस में आपने सभी में लिखना है। तो मैं कैलकुलेट करता हूँ, तो ये देखें value of turnover against all quarters must be provided if turnover for the quarter is less than hundred percent of the turnover for the latest tax year. तो ये हमारा टर्नओवर कम है, तो इस केस में हमें आ, सारे क्वार्टर्स का जो है वो बताना पड़ेगा। तो ये आपका जो टर्नओवर है सारे क्वार्टर्स का आप ये बता देंगे। तो मैं एस्टिमेटेड बता देता हूँ सारे क्वार्टर्स का। तो जी ये देखें मैंने एस्टिमेट बता दिया सारे क्वार्टर्स का और जो उसने मेरी लाइबिलिटी थी वो निकाल दी एक छब्बीस छः सौ इक्यावन। ये देखिए हमने भी एक छब्बीस छः सौ इक्यावन ही लाइबिलिटी निकाली थी। तो इस तरह आप इसको लेके चल सकते हैं। आगे उसके बाद है जी annual accounting income, estimated annual expense deduction, estimated annual income, estimated annual tax. अच्छा, अगर आप फर्स्ट टाइम पे कर रहे हैं और आपके पास आ, क्या कहते हैं उसको प्रायर ईयर की डिडक्शन नहीं है, तो आप उसको एस्टिमेशन की बेस पे भी लेके चल सकते हैं। तो ये था आपकी जो कंप्यूटेशन है under section 147 intimation to pay advance tax.
इसके अलावा इस जगह पे आप मेंशन करेंगे कि आपका जो टैक्स है किस किस हेड में डिडक्ट हो गया। अब सपोज़ कर लें कि हमारे केस में अंडर सेक्शन टू थर्टी सिक्स है, तो मैं टू थर्टी सिक्स के सर्च कर लेता हूँ और इधर जितनी हमारी टैक्स की अमाउंट डिडक्ट हुई थी वो हम लिख लेंगे, दो पचास तीन सौ दस। कंप्यूट करूँगा, कैलकुलेट कर लें। वापस जाऊँगा Advance tax Quarterly में, तो ये देखें net advance tax liability for the quarter मेरी कुछ भी नहीं आ रही। तो इस तरह आप इन कॉलम्स को डाटा, डाटा टैब में आके Advance tax Quarterly और एडजस्टेबल टैक्स Quarterly, इन दो क्वार्टर्स को यूज़ करते हुए आप इस स्टेटमेंट को फिल कर सकते हैं। इसके अलावा फिर कंटेंट्स में जाके आपने रिप्लाई लिखना है इसका। अब रिप्लाई किस तरह लिखना है मैं आपको दिखा देता हूँ। ये एक रिप्लाई बना हुआ है, डेट आ जाएगी, नेम आ जाएगा, कमिश्नर का नेम, आपका जो टैक्स ऑफिस है उसका एड्रेस, नेम, एन टी एन, जो क्वार्टर होगा वो आ जाएगा, टैक्स ईयर आ जाएगा, payment of third instalment of advance tax under section 147 of the income tax ordinance 2001 for the tax year 2024 और टैक्स ईयर 2024 आ, आगे आप आगे आगे आ गया ये टैक्स ईयर 2024। Respected sir, we hereby refer to your notice number, जो आपका बार कोटेड नोटिस नंबर आ रहा होगा नोटिस पे वो आ जाएगा, डेटेड आ जाएगा regarding caption subject for compliance. In this regard we would like to submit the working of advance tax for your kind perusal and record. और ये जो Advance tax की वर्किंग है वो आ जाएगी आपकी, जो आपने एक्सेल में की है। ये वर्किंग कोई और है लेकिन जो आपने एक्सेल में की हुई है वो कोई और है, तो ये आ जाएगी। तो सिंपली आप कॉपी पेस्ट कर लीजिएगा। उसके बाद इस केस में नेट टैक्स पेबल बन रहा है, तो further we would like to apprise you that we have deposited advance tax under section 147 amounting to rupees. अब देखिए इस केस में लाइबिलिटी बन रही है, तो आपकी जो लाइबिलिटी बन रही है वो आपने उसका challan बनाना है Advance Income Tax का, और वो जो Advance tax का challan है वो आपने पे करना है और उसको साथ में आपने अटैचमेंट्स में लगाना भी है। सिंपली आप इसको लेटर हेड पे ले लेंगे, साइन कर लेंगे और अटैच कर देंगे। इसके अलावा आप, आपने इसको सारे को कॉपी कर लेना है और यहाँ आपने कंटेंट में इसको पेस्ट कर देना है। इसके साथ आप अटैचमेंट्स में जाके जो आपने टैक्स पे किया उसको अटैच भी कर सकते हैं और ये जो आपका advance tax की जो आपका रिप्लाई था इसको भी आप अपने लेटर पे लेके साइन स्टैम्प करके स्कैन करके भी अपलोड कर सकते हैं साथ में। तो आपने कंटेंट में लिख भी देना है और अटैचमेंट्स में आपने ये प्लस का साइन करके आपने पीडीएफ की फ़ाइल जो है अटैच भी कर देनी है। तो मैं कोई भी फ़ाइल अटैच कर लेता हूँ। तो ये देखें ये अटैच हो गई। तो इस तरह आपने फाइल्स अटैच कर देनी है। तो इसके बाद आपने रिप्लाई कर दिया, डाटा में आप आ गए, अटैचमेंट्स में आपने लगा दी सारी डिटेल्स और सिंपली आपने सबमिट कर देना है। तो जैसे ही आप सबमिट करेंगे ये आपका आउट बॉक्स में चला जाएगा, कोई पिन नहीं लगाना, सिर्फ सिंपली सबमिट कर देना है। अच्छा, इसके अलावा मैं आपको एक और कंपनी का दिखा देता हूँ। तो ये देखें जी, ये एक और कंपनी है और ये सेम नोटिस है, ये आप देख सकते हैं, कोई वर्डिंग नहीं चेंज की हुई, लेकिन जो ये हमारी advance tax की कंप्यूटेशन है ये चेंज है। तो इसके साथ हम इसकी रिटर्न भी ओपन कर लेते हैं। अच्छा, ये मेरे पास एक और कंपनी की रिटर्न आ गई। तो इसमें आप देख सकते हैं, अगर मैं आपको दिखाता चलूँ तो ये अदर रेवेन्यूज़ में FIFA technical slash professional services है, ये एक सर्विस इंडस्ट्री है। सपोज कर लें कि ये एक सॉफ्टवेयर हाउस है। तो ये टोटल अमाउंट थी जितना हमारा रेवेन्यू था और ये सारे का सारा एफ टी आर है, सारी सर्विसेज इन्होंने एक्सपोर्ट कर दी हैं। सपोज कर लें फ्रीलांसिंग सर्विसेज प्रोवाइड करें। उसके अलावा आ जाता है बैंक प्रॉफिट। तो जो बैंक प्रॉफिट है वो कंपनी के केस में नॉर्मल टैक्स रजीम में जाएगा। अगर मैं नीचे चलूँ कंप्यूटेशन पे तो मैं आपको दिखाता हूँ कि इसकी टैक्स कंप्यूटेशन किस तरह बन रही है। तो ये इसकी टैक्स कंप्यूटेशन आ जाएगी। इनकम लॉस फ्रॉम बिजनेस, ये जनाब टोटल आपकी इन, इनकम थी जो नेट प्रॉफिट था। इसमें जो नाइन मिलियन है ये आपका एफ टी आर है, एक्सपोर्ट से पर्टेन कर रहा है। तो इस पर तो आपको पता है कि advance tax की कंप्यूटेशन होगी नहीं। तो सिर्फ वन पॉइंट फोर फाइव फाइव जो आपका प्रॉफिट ऑन डेट यानी कि जो बैंक प्रॉफिट था उस पर आपका advance tax लगेगा। आगे टैक्स, tax liability देख लेते हैं। टैक्स चार्जेबल है four six seven four seven four. Normal income tax है आपका दो लाख इक्यानवे हज़ार एक सौ इक्यालीस और टर्नओवर की बेस पे लग रहा है अठारह हज़ार एक सौ छियानवे और अकाउंटिंग प्रॉफिट की बेस पे लग रहा है दो सैंतालीस चार सौ सत्तर यानी कि दो लाख सैंतालीस हज़ार चार सौ सत्तर। अब advance tax का जो नोटिस आया उसको देख लेते हैं कि उसकी बेस पे क्या बन रहा है। तो ये आप देख सकते हैं normal tax, normal income tax of latest tax year ये आपका है दो लाख इक्यानवे एक सौ इक्यालीस। Tax, tax chargeable under section one one three for the latest year seventeen percent के हिसाब से था दो सैंतालीस चार सौ सत्तर। अगर मैं आपको दिखा सकूं ये दो सैंतालीस चार सौ सत्तर आ गया। उसके बाद वो बता रहा है one fourth of the turnover for the latest tax year, वही जो आपका टर्नओवर था चौदह पचपन सात सौ छः, इसको, इसको उसने एक सौ दस परसेंट लिया, इसका वन पॉइंट वन और डिवाइडेड बाय उसने कर दिया फोर। अगर मैं आपको करके दिखा सकूँ तो मैं आपको करके दिखाता हूँ।
ये टर्नओवर आ गया। अब मैंने इसका लिया 1.1 या 110 परसेंट, तो ये मेरे पास बन गया सोलह ज़ीरो एक दो सौ सतहत्तर। अब मैं इसको करूँगा डिवाइडेड बाय चार, तो चार लाख तीन सौ उन्नीस जो है मेरा टर्नओवर बन गया क्वार्टर का। तो ये देखें चार लाख तीन सौ उन्नीस और इधर भी चार लाख तीन सौ उन्नीस है, तो ये मेरा टर्नओवर बन गया क्वार्टर का on the basis of one tenth percent. अच्छा, highest tax assessed for the latest tax year दो सौ इक्यानवे ही बनेगा क्योंकि एक सौ तेरह से हाईएस्ट है। Turnover for the latest tax year आ गया मेरा चौदह पचपन सात सौ छः। Advance tax वो बना रहा है इस बेस पे अस्सी हज़ार ज़ीरो चौंसठ और advance tax on the basis of accounting profit सोलह हज़ार एक सौ सत्तर, सेवनटीन परसेंट के हिसाब से जो लगा रहा है। और advance tax liability for the quarter मेरी बनती है अस्सी हज़ार ज़ीरो चौंसठ। तो इसको इस केस में जो हमारा एक्चुअल जो टर्नओवर था फॉर द क्वार्टर या for the third quarter of Jan to March वो ज़्यादा था, तो मैं आपको बता देता हूँ कि इसका हमने रिप्लाई कैसे बनाया। तो ये टर्नओवर फॉर द क्वार्टर था, उन्होंने कंप्यूट किया चार लाख तीन सौ उन्नीस, अगर मैं आपको दिखा सकूँ, ये देखें चार लाख तीन सौ उन्नीस, और हमारे केस में बन रहा है one point eight eight million. Tax assess for the latest tax ये जो हाईएस्ट था दो लाख इक्यानवे हज़ार था, टर्नओवर था वन पॉइंट फोर फाइव फाइव और लाइबिलिटी फॉर द क्वार्टर हमारे केस में कितनी बन रही है तीन लाख सतहत्तर हज़ार सात सौ बहत्तर, और उनके केस में बन रही थी, अगर मैं आपको दिखा सकूं, इस केस में जो लाइबिलिटी बन रही थी वो बन रही है अस्सी हज़ार चौंसठ रुपये, लेकिन हमारी लाइबिलिटी तो बहुत ज़्यादा बन रही है क्योंकि हम पे कर रहे हैं एक्चुअल बेसिस पे। उसके अलावा हम बता रहे हैं जी profit on debt under section 151, under section 151 हमारा कट चुका है इस क्वार्टर का दो लाख तिरासी हज़ार और net tax payable for the quarter कितना है चौरानवे हज़ार चार सौ बयालीस। ये चौरानवे हज़ार चार सौ बयालीस जो है ये हम पे ऑफ करेंगे। और आगे हम बता रहे हैं कि further we would like to apprise that we have deposited advance tax under section 147 amounting to rupees ninety four thousand in the government treasury. P S I D number का रेफरेंस दे दिया, डेट बता दी पी एस I D की, और पी एस I D की जो डिपॉजिट स्लिप है वो साथ में अटैच कर देंगे। सो, इस तरह आप जो आपका Advance tax का नोटिस है आप इसका रिस्पॉन्ड कर सकते हैं, आप इसकी वर्किंग कर सकते हैं। और जैसे ही आप इसको सबमिट का बटन दबाते हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ कि ये आपका आउट आउट बॉक्स में पड़ा रहेगा।
तो ये देख सकते हैं आप कि हमने ये सबमिट किया हुआ है, मैं आउटबॉक्स पे आया हूँ। तो ये 147 memo to provide estimate for advance tax जो है ये आपका आउटबॉक्स में पड़ा हुआ है। तो ये यूजली जो है 147 का रिप्लाई आउटबॉक्स में पड़ा रहता है। तो इस तरह आप जो है 147 का रिप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको टेम्पलेट चाहिए हो या ड्राफ्ट में रिप्लाई हो चाहिए हो तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। एक्सेल की वर्किंग भी प्रोवाइड कर दूंगा और ये रिप्लाई भी कर दूंगा। कोई और कोई क्वेरी हो आपकी तो वो भी आप मेरे से पूछ सकते हैं। सो ये था आज के लिए। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।